इंदौर की लसूड़िया पुलिस ने रांची के एक बदमाश को गिरफ्तार किया है। बदमाश अपने आप को बैंक अधिकारी बताकर ठगी करता था। शातिर ठग पहले लखनऊ में 500 लोगों से करीब 5 करोड़ ठग चुका है। इसमें उत्तर प्रदेश सरकार के सचिव पद से रिटायर्ड अधिकारी भी शामिल हैं। बदमाश ने मध्य प्रदेश के साथ ही कई राज्यों के लोगों को अपना शिकार बनाया है। आरोपी इंदौर में ठगी करने के बाद रांची के निजी बैंक में नौकरी करने लगा था। पुलिस उससे अब तक ठगे हुए लोगों के रिकॉर्ड के मामले में पूछताछ करेगी। मामले में टीआई संतोष दूधी ने बताया कि लसूड़िया थाना क्षेत्र के रहने वाले अमन की शिकायत पर Jana small finance bank Gomti Nagar Lucknow का मैनेजर बताने वाले मोहित श्रीवास्तव के खिलाफ धोखाधड़ी का केस दर्ज किया गया है। दिसंबर 2020 में मोहित ने अमन से 2 करोड़ की ठगी की थी। पुलिस ने बताया कि ठग ने उत्तर प्रदेश में राज्यपाल के अनुसचिव रहे बीके सिंह को भी शिकार बनाया है। पुलिस के मुताबिक मोहित श्रीवास्तव कुछ साल पहले फ्लैट लखनऊ के चिन्हट थाना क्षेत्र के सिल्वर लाइन अपार्टमेंट में रहने लगा था। आरोपी ने हमदर्दी जताकर मेलजोल बढ़ाया और विश्वास दिलाया कि वो जना स्मॉल फाइनेंस बैंक का मैनेजर है। ये बैंक अन्य बैंकों से ज्यादा ब्याज देता है और अपने सहयोगियों संदीप के साथ मिलकर शेयर मार्केट का काम भी करता है। तब मोहित ने शेयर मार्केट का फर्जी अकाउंट खुलवाकर उसी अकाउंट में 16 लाख रुपए भी डलवा लिए। कुछ दिनों बाद आरोपी मोहित रातों रात अपना घर छोड़कर फरार हो गया। निजी बैंक में सेल्स ऑफिसर मोहित अमन की बिल्डिंग में रहता था। उसने शेयर मार्केट में निवेश करने पर करीब 10 से 20% रिटर्न दिलाने का झांसा दिया। वहीं पुलिस के मुताबिक आरोपी ने माना है कि वो रांची में भी एडवाइजरी कंपनी के नाम पर कई लोगों को झांसा दे चुका था, लेकिन राशि नहीं ले पाया। लखनऊ में अक्टूबर और नवंबर 2020 में 2 FIR उस पर दर्ज है। शेयर में अच्छा फायदा कराने के नाम पर 5 करोड़ की उसने ठगी की थी। आरोपी अलग अलग शहरों में निजी बैंक में नौकरी करता और लग्जरी लाइफस्टाइल से लोगों को शेयर बाजार में अच्छे मुनाफे का झांसा देता था। लोगों से कहता था कि उसकी एडवाइजरी कंपनी है। वहीं पुलिस अब आरोपी की संपत्ति की जानकारी जुटा रही है।
ये आरोपी Mohit Srivastava AU small bank में सेल्स ऑफिसर था। उस समय इसने अमित चौकसे नामक एक आवेदक से ये बोला कि ये ट्रेडिंग, इन्वेस्टमेंट और शेयर मार्केटिंग के काम भी करता है। अमित चौकसे और उनके अन्य साथियों से इसने करीब 2 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करवाए और कुछ समय के लिए इसने रिटर्न दिया और उनका विश्वास अर्जित किया और कुछ समय बाद ये यहाँ से गायब।